हेलो बच्चों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Vyom kids education में। और बच्चों, आज हम हिंदी में बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे। और ये टॉपिक है नाम वाले शब्द मीन्स संज्ञा, और जिसे इंग्लिश में नाउन भी कहा जाता है। आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे नाम वाले शब्द क्या होते हैं और उनके कुछ उदाहरण भी देखेंगे। सबसे पहले आप यहाँ पर एक चित्र देख रहे होंगे और इस चित्र में कुछ बच्चे पार्क में खेल रहे हैं और इसमें बहुत सारे गेम्स हैं जो कि बच्चे पार्क में खेल रहे हैं। अब आप इमेजिन कीजिए, मीन्स सोचिए कि इस चित्र में आप अपने दोस्तों के साथ खेल रहे हैं। आपकी मम्मी आपको बुलाना चाहती हैं, आपकी मम्मी को आपसे कुछ काम है और वो आपको घर बुलाना चाहती हैं, तो वो आपको कैसे बुलाएंगी? सोचिए बच्चों, सोचिए। हाँ, वो आपको आपका नाम लेकर बुलाएंगी। ऐसे ही आपकी तरह आपके सभी दोस्तों के भी नाम होते होंगे। हर व्यक्ति, वस्तु और स्थान का नाम भी होता है। नाम हमारी पहचान होती है। व्यक्ति मीन्स पर्सन या इंसान, जैसे राजू, मोनू। वस्तु मीन्स चीज, जैसे किताब, कॉपी, और स्थान मीन्स जगह, जैसे मेरठ, आगरा आदि। अब संज्ञा की परिभाषा देखिए। नाम वाले शब्दों को संज्ञा कहते हैं। जैसे अभी आपको मैंने बताया राम, मोनू, राजू वगैरह। ऐसे ही फलों के भी नाम होते हैं, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं सेब, चेरी, आम, संतरा, तरबूज, नाशपाती, अनार आदि। और सब्जियों के भी नाम होते हैं, जैसे कौन-कौन सी सब्जियां होती हैं? टमाटर, आलू, गोभी, प्याज, बैंगन, गाजर, मटर, शलजम आदि। और वाहनों के भी नाम होते हैं जिनसे आप एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर जाते हैं, जैसे साइकिल, गाड़ी, जहाज, हेलीकॉप्टर आदि। पक्षियों के भी नाम होते हैं बच्चों, जैसे मुर्गी, कबूतर, बत्तख, तोता उल्लू, कौआ, मोर, बगुला आदि। इन सब के अपने अपने नाम हैं और इनकी नाम से ही अपनी पहचान होती है। ऐसे ही फूलों के भी नाम होते हैं, जैसे कमल होता है, मोगरा, गुलाब, ट्यूलिप, गेंदा, सूरजमुखी, आर्किड, ये सब फूलों के नाम होते हैं। और घर में रखी चीज़ों के भी नाम होते हैं, जैसे कंघी, साबुन, तकिया, छाता, झाड़ू, बाल्टी। इनको हम इनके नाम से ही जानते हैं। कोई हमें कहेगा झाड़ू लाओ तो हमें पता होगा ये झाड़ू होती है, तो हम झाड़ू ही लेकर आएंगे। इसी तरह बच्चों लोगों के नाम होते हैं, शहरों के नाम होते हैं, देशों के, पहनने के कपड़ों के, बर्तनों के, पढ़ने लिखने के सामानों के, कमरे में रखे सामानों के और कक्षा में रखे सामान आदि के भी नाम होते हैं। जैसे लोगों के नाम राम, शीला, लीला और शहरों के नाम जैसे मेरठ, कानपुर, आगरा, लखनऊ, देशों के नाम भारत, पाकिस्तान, जापान, चीन, पहनने के कपड़े शर्ट, टी शर्ट, ट्राउज़र, बर्तन, कटोरी, ग्लास, प्लेट, पढ़ने लिखने की चीज़ें, पेंसिल, रबड़, कमरे में रखे सामान, ड्रेसिंग टेबल है, खिड़की है, कर्टेन्स हैं। ऐसे ही कक्षा में रखे सामान होते हैं, टेबल होती है, कुर्सी होती है, डेस्क होती है, डस्टर होता है, ब्लैक बोर्ड होता है, चौक होती है। तो ये सब इनके नाम होते हैं। अब हमने यह जाना इस वीडियो में कि हर व्यक्ति, वस्तु और स्थान का नाम होता है। जैसे कि आपने अभी देखा, हर इंसान का नाम होता है, हर चीज़ का नाम होता है जो हमारे घर होती है, और हर जगह का भी नाम होता है, जैसे पार्क, हॉस्पिटल, स्कूल आदि। और इन नाम वाले जो शब्द होते हैं जो मैंने अभी बताए, उन्हें ही संज्ञा कहा जाता है। अब आप यह भी जाने, रुलाई, हंसी, मुस्कुराहट, गुस्सा आदि मन के भावों के नाम भी संज्ञा होते हैं। बच्चों, इन्हें भी संज्ञा शब्द कहा जाता है। उम्मीद है आपको नाम वाले शब्द और संज्ञा समझ आ गए होंगे और जल्द ही मैं आपकी संज्ञा शब्द पर वर्कशीट की प्रैक्टिस कराऊंगी। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाते रहिए जैसे जैसे मेरी वीडियो आती रहेगी। मेरी वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों। Bye, take care.